दोस्तों, बॉलीवुड इंडस्ट्री में डिस्को डांसर के नाम से मशहूर अभिनेता Mithun Chakraborty हमेशा से ही अपने एक्टिंग और डांसिंग के लिए जाने जाते हैं, जहां उन्होंने अपने दौर में कई बेहतरीन फिल्मों में अपनी दमदार अभिनय से हर किसी को अपना दीवाना बनाया है और उन्होंने उस दौर में अपनी फिल्मों में कई बेहतरीन अदाकारा के साथ भी काम किया है, जिनमें से एक नाम बॉलीवुड की ड्रीम गर्ल यानी Hema Malini का भी आता है, जिन्होंने उनके साथ कई फिल्मों में काम किया है और अपने बेहतरीन अभिनय से हर किसी के दिलों में अपनी एक अलग जगह बनाई है। यही वजह है कि आज इन कलाकारों को किसी पहचान की ज़रूरत नहीं है, लेकिन आज के इस वीडियो में हम आपको इनकी फिल्मों के बारे में नहीं बल्कि उनके बीच के रिश्ते के बारे में बताने जा रहे हैं, जिसे शायद आप अनजान हैं और जिसके बारे में जानकर आपको काफ़ी हैरानी होगी कि क्या असल में इनका कुछ ऐसा है। तो अगर आप भी इन सभी बातों को जानना चाहते हैं तो हमारे साथ वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। साथ ही इन दमदार कलाकारों के लिए आप हमारे वीडियो को लाइक करना ना भूलें। बॉलीवुड इंडस्ट्री के डिस्को डांसर हमेशा से ही अपने डांसिंग और एक्टिंग के लिए फेमस रहे हैं, जहां उन्होंने बॉलीवुड इंडस्ट्री को कई बेहतरीन फिल्मों से नवाजा है। वहीं इनके साथ काम कर चुकी अभिनेत्री भी अपने अभिनय से हर किसी के दिल में एक अलग जगह बना चुकी हैं। इनमें से एक नाम ड्रीम गर्ल कही जाने वाली अभिनेत्री Hema Malini का भी शामिल है, जिन्होंने इनके साथ कई फिल्मों में काम किया है, जिनमें हिरासत, गलियों का बादशाह, तकदीर, आंधी तूफान और शरारा जैसी फिल्में शामिल है, जिनमें इन्होंने मिथुन दा के साथ बतौर एक्टर काम किया है, जिनमें ये कभी मिथुन दा की पत्नी बनी तो कभी उनकी गर्लफ्रेंड। लेकिन आपको बता दें कि फिल्म में भले Hema Malini ने Mithun Chakraborty के साथ उनकी पत्नी का किरदार निभाया हो, लेकिन रियल लाइफ में इनका रिश्ता इससे भी कहीं ज़्यादा बढ़कर है। जहां आपको जानकर बेहद हैरानी होगी कि इन दोनों के बीच देवर भाभी का रिश्ता है, जहां मिथुन दा Hema Malini को हमेशा से अपनी भाभी मानते आए हैं और उन्हें भाभी माँ कहकर ही पुकारते हैं। जी हाँ दोस्तों, आपको सुनकर थोड़ा अजीब लगा होगा, लेकिन यह सच है कि इनका रिश्ता एक देवर भाभी का है। दरअसल Mithun Chakraborty और धर्मेंद्र ने बॉलीवुड में कई बेहतरीन फिल्मों में काम किया है और उन फिल्मों के दौरान दोनों की बॉन्डिंग काफ़ी अच्छी रही है, जहां उन्होंने Mithun Chakraborty के साथ करिश्मा का कुदरत, हमसे ना टकराना, सन्यासी मेरा नाम, वतन के रखवाले, प्यार का कर्ज और जंगीर जैसी फिल्मों में काम किया है। लेकिन इन फिल्मों में काम करते करते इनकी दोस्ती काफ़ी गहरी होती चली गई, जहां शूटिंग के दौरान Mithun Chakraborty और धर्मेंद्र अक्सर अपनी हर बात एक दूसरे से शेयर किया करते थे और Mithun Chakraborty शूटिंग से ब्रेक मिलने पर धर्मेंद्र के घर भी खाना खाने के लिए जाया करते थे और Hema Malini के हाथ का खाना Mithun Chakraborty को बेहद पसंद आता था और वे अक्सर धर्मेंद्र से कहते हैं कि मैं तुम्हें हमेशा अपने भाई मानता हूँ और इस तरह हेमा जी मेरी भाभी माँ हुई।
मेरा कोई भाई नहीं है, लेकिन तुम मेरे भाई से भी ज़्यादा बढ़कर हो, और अगर मैंने किसी को माँ के बाद अपनी माँ समझा है तो वह हेमा जी हैं। मैं हमेशा ही उनको अपनी माँ की तरह ही मानूंगा। इसी दौरान इनका ये रिश्ता काफ़ी गहरा होता गया और आज भी जब Hema Malini और मिथुन दा मिलते हैं तो दोनों के इस रिश्ते से हर कोई हैरान रह जाता है। जहाँ कुछ लोगों को तो इनका ये रिश्ता पता भी नहीं होगा, क्योंकि दोनों ने साथ कई फिल्मों में काम जो किया है। वहीं कईयों का तो ये भी मानना है कि इनके बीच रिश्ता नहीं हो सकता, लेकिन ये सच है। तो दोस्तों, आपको Hema Malini और मिथुन दा का ये रिश्ता कैसा लगा? आप अपनी राय हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। साथ ही बॉलीवुड इंडस्ट्री से जुड़ी और तमाम खबरों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।